मंजिल क्या है, रास्ता क्या है, हौसले हों तो फिर फासला क्या है। तो आज एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं bsc 1st semester chemistry का, bent's rule क्या होता है और देखने वाले हैं इसकी एक्सप्लेनेशन। एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है तो छोड़ना बिल्कुल नहीं है। यूनिट सेकंड है simple bonding theories of molecules. चलिए मैं स्टार्ट करवा देता हूँ bent's rule. आखिर ये होता क्या है, होता क्या है सर? कुछ नहीं होता है, एक सिंपल सा टॉपिक है और आराम से समझेंगे इसको, bent's rule को। ठीक है सर, आप आराम से समझाओ इस bent's rule को। Okay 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 okay. चलिए, बहुत सारी थ्योरी आपने पढ़ रखी है, बेस पर थ्योरी पढ़ी है, एमओटी पढ़ा है आपने, मोलेकुलर ऑर्बिटल थ्योरी पढ़ी है, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पढ़ी है आपने, हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा है, क्या ये bent's rule पढ़ा है? हाँ ये भी पढ़ा हुआ, क्योंकि एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है यार। चलिए, ये रूल हमसे कहता है क्या भैया? हेनरी बेंट ने ये रूल देके हमें परेशान कर दिया। सबसे पहले ध्यान देना है कि यह थ्योरी यानी कि ये, ये रूल होता है ना, ये नियम, यानी कि इस नियम का प्रतिपादन मैं लिख देता हूँ बेटा, इस नियम का प्रतिपादन, okay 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 sir okay, समझाता हूँ अभी, घबराओ मत यार, क्योंकि भैया थ्योरी लिख के भी तो आनी है पेपर में, तो थ्योरी भी तो होनी चाहिए ना। तो इस नियम का प्रतिपादन, ओके सर ओके, किसने किया था सर जल्दी बता दो, रुका ना जा रहा। अच्छा, इस नियम का प्रतिपादन जो किया था वो भैया Henry, okay sir, Henry Went ने, हेनरी वेंट ने कब किया था? सन 1926 में किया था। ओके, सन 1926 में किया था। अरे यार क्या बात कर दी सर आपने, किया था। ओके सर ओके। अच्छा, bent's rule समझाता क्या है? कोई ना कोई तो ऐसी चीज़ होगी जिसके बारे में bent's rule बताता। तो किसी भी कंपाउंड की मोलेकुलर ज्योमेट्री को समझाने के लिए bent's rule का यूज़ होता है। ध्यान देना, या शेप, मोलेकुलर शेप या मोलेकुलर आकृति को समझाने के लिए bent's rule का यूज़ होता है। पर अभी फिलहाल एक लाइन देखो कि इस नियम का प्रतिपादन हेनरी वेंट ने सन 1926 में किया था। ओके, अब ये नियम कहता क्या आपसे, चलिए स्टेटमेंट देखते हैं इसका। इसका जो स्टेटमेंट है ना, मैं वो लिख रहा हूँ, ठीक है सर, इसका स्टेटमेंट लिख दो, लिख दें इसका स्टेटमेंट पक्का, सोच लो एक बार, सोच लिया मैंने, ठीक है। देखो बेटे, मेरे पास जो ये एस करेक्टर होता है ना, जो मेरे पास ये एस करेक्टर होगा, ओके सर, एक्स करेक्टर, तो bent's rule ये कहता है जो सेंट्रल एटम के हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल का एस करेक्टर होगा वो अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स यानी कि एटम की ओर होगा, यानी कि ये आ जाएगा तुम्हारा, ये आ जाएगा electropositive, okay sir okay, electropositive, electropositive की ओर होगा। और मेरे पास जो पी करेक्टर होगा ना मेरे दोस्तों, पी करेक्टर अभी समझा दूंगा डिटेल से, घबराओ मत, डरो मत, वो होगा मेरे पास किधर को बेटे, electronegative, electro, okay sir, electronegative element की ओर, इलेक्ट्रोनिगे negative, okay sir okay, electronegative atom की ओर होगा। यानी कि अकॉर्डिंग टू दिस रूल, यानी कि इस रूल के अकॉर्डिंग लाइन पे फोकस करना बेटे ठीक से, इस रूल के अकॉर्डिंग, ओके सर ओके, इस रूल के अकॉर्डिंग, ज़्यादा बड़ा रूल नहीं है, आराम से पढ़ते हैं। इस रूल के अकॉर्डिंग किसका, सेंट्रल एटम का, अभी समझाऊंगा ठीक से, पहले लिख लो, सेंट्रल एटम का, ओके सर, सेंट्रल एटम के hybridised orbital, hybridised, hybridised orbital, okay sir okay, hybridised orbital, यानी कि सेंट्रल एटम के हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल, यानी कि इस रूल के अकॉर्डिंग सेंट्रल एटम के हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल का जो एस करेक्टर होता है, एस करेक्टर जो होता है मेरे दोस्तों, एस करेक्टर जो होता है, एस करेक्टर अधिक, ठीक है लाइन पे ध्यान देना, अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ओके ओके, अधिक इलेक्ट्रो, ओके सर, अधिक इलेक्ट्रो पॉजिटिव, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, बाद में लिख दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको मैं इरेज करके बाद में लिख दूंगा। अधिक इलेक्ट्रो पॉजिटिव, ओके, अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव, मैंने क्या बोला, एटम को यहां बोलोगे प्रतिस्थापी, सब्सटीट्यूट्स, ओके, सब्सटीट्यूट्स, अधिक यानी कि हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल का एस करेक्टर अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स की ओर होता है, की ओर होता है, ओके सर, की ओर होता है, समझ में आया, की ओर होता है। तथा, तथा जो मेरे पास पी करेक्टर होता है, क्योंकि जहां हाइब्रिडाइजेशन होता है वहां पे एस ऑर्बिटल भी होता है, पी ऑर्बिटल भी होता है, डी ऑर्बिटल भी होता है, तो डी कुछ मारो गोली, पी की बात कर रहे हैं हम। तथा पी जो करेक्टर होता है, पी करेक्टर जो होता है मेरे दोस्तों, जो मेरे पास पी करेक्टर होता है वो किधर को होता है, वो अधिक पी करेक्टर अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव, ओके सर, इलेक्ट्रोनिगेटिव, ठीक है, सब्सटीट्यूट्स की ओर होता है, की ओर होता है, ओके ओके सर, होता है। यानी कि मैं इसको लिख सकता हूं कुछ इस टाइप से कि मेरे पास जो एस करेक्टर आएगा, एक्स करेक्टर जो होगा वो भैया किसकी ओर जाएगा, ठीक है, की ओर होता है, किसकी ओर होता है, वो होता है भैया इलेक्ट्रोपॉजिटिव, यानी कि मैं यहाँ लिख दे रहा हूं इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स की ओर होगा। और जो मेरे पास पी करेक्टर होगा, जो मेरे पास पी करेक्टर होगा वो किधर को होगा भैया, वो होगा इलेक्ट्रोनिगेटिव, इलेक्ट्रोनिगेटिव, ठीक है, इलेक्ट्रोनिगेटिव। यहाँ पे चलो एटम कर दियो, आप सब्सटीट्यूट्स भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम की ओर होगा, ठीक है। एस करेक्टर जो होगा इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम की ओर होगा, और जो पी करेक्टर होगा वो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम की ओर होगा। क्या यार ये लाइन समझ में नहीं आई आपको? फॉर एग्जाम्पल, एस फॉर एग्जाम्पल, जैसे, जैसे मैं आपको यहाँ समझा दूं इस चीज़ को, अरे भैया चलिए मैं यहाँ समझाता हूँ इस चीज़ को भैया, जैसे देखो लाइन पे फोकस करना है ठीक से, हम पहुँच चुके हैं। Oxygen is a central atom, Okay sir, okay okay. और भैया ये मेरे पास हाइड्रोजन है और ये मेरे पास फ्लोरीन है। जल्दी बताओ पूरी पीरियोडिक टेबल में सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिविटी किस एलिमेंट की होती है? तो आपको पता होना चाहिए फ्लोरीन एक ऐसा एलिमेंट है पूरी आवर्त सारणी में जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी सबसे हाई होती है, होती कितनी है? 4.0 होती है। आपने फोन वर्ड से याद करा होगा, एफ ओ एन, फ्लोरीन के बाद ऑक्सीजन आता, ऑक्सीजन के बाद क्या आता है मेरे पास? नाइट्रोजन आता है। भैया बहुत लंबी कहानी है। तो ये कौन सा एलिमेंट है? हाइड्रोजन। भैया ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट मानेंगे, इसको हम मानेंगे इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, यानी कि इसको मानेंगे इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम, इसको मानेंगे इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम। ठीक है, मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो, तो यहाँ कहने का मतलब क्या होता है कि ये जो हाइड्रोजन तुम देख रहे हो ना, ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट है। लाइन पे फोकस करना, क्या है ये? Electropositive. Okay sir, electropositive element है ये वाला, यानी कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम है ये वाला। ठीक है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम है। और ये क्या है? इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है। ओके सर, इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है। ठीक है, बस हो चुका है, थोड़ा सा और रहा है एटम। अब देखो जरा ध्यान से, जरा ध्यान देना, क्योंकि मैंने बोला अपनी थ्योरी में कि जो एस करेक्टर है वो अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम की ओर होगा। ठीक है, बात बिल्कुल सही है। तो जो ये वाला बॉन्ड है, इस वाले बॉन्ड में एस करेक्टर कैसे होंगे? अधिक होंगे। और इस वाले बॉन्ड में एस करेक्टर कैसे होंगे? कम होंगे। जब इस वाले बॉन्ड में एस करेक्टर कम है तो पी करेक्टर कैसे होंगे? ऑटोमेटिक ज़्यादा होंगे, है नहीं है? कहने का मतलब ये है कि जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम होता है, यानी कि अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम होता है, वो एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है, और जो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम होता है वो यानी कि पी ऑर्बिटल वाले, यानी कि पी करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है। ये आप ऐसे कर-, कह सकते हो कि जो अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम होता है वो अधिक एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है, तथा जो अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम होता है वो कम एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है। और ये लाइन मैं लिखवाने वाला भी हूँ। अब इस लाइन को देखो मैं कैसे लिखवाऊंगा, क्योंकि भैया लॉन्ग क्वेश्चन पेपर में आ गया, फंस गया, तो यार कैसे कर पाओगे उसका भी तो देखना होता है ना। तो थोड़ा सा देखो एक्सप्लेन मैं कर देता हूँ इसका। हाइब्रिडाइजेशन में ध्यान देना, हाइब्रिडाइजेशन के अनुसार फोकस करें लाइन पर ठीक से, हाइब्रिडाइजेशन के अनुसार। ठीक है सर, आपको पता होना चाहिए जो एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं ना मेरे दोस्तों, जो हमारे ये एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं, हाँ सर एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होकर क्या बनाते हैं? मिक्स होकर हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं, हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं। Okay sir, hybrid orbital, orbital बनाते हैं। ओके बना दिए सर, हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं। अब हाइब्रिड ऑर्बिटल की जो शेप होती है ना, हाइब्रिड ऑर्बिटल की जो शेप आती है वो काय पे डिपेंड करती है? हाइब्रिड ऑर्बिटल की जो शेप आती है, शेप जो होती है आकृति, वो एस तथा पी ऑर्बिटल, पी ऑर्बिटल के कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन मतलब समझते हो ना आप, कंट्रीब्यूशन पर डिपेंड करती है, पर क्या करती है, डिपेंड करती है। ओके, कंट्रीब्यूशन मतलब योगदान पे डिपेंड करती है। अगर संकरण sp है तो आकृति लीनियर, अगर संकरण sp3 है तो आकृति कैसी होती है पता होना चाहिए, ये चतुष्फलकीय होती है, टेट्रागोनल होती है। और अगर हाइब्रिडाइजेशन sp2 है तो आकृति कैसी होती है तुम्हारी, ट्राइंगुलर होती है। और अगर हाइब्रिडाइजेशन sp है तो आकृति कैसी होती है, लीनियर होती है। समझ में आया? तो मैंने यही लाइन लिखी है कि हाइब्रिड ऑर्बिटल की जो शेप होती है ना, आकृति जो होती है वो s तथा p ऑर्बिटल के कंट्रीब्यूशन पर डिपेंड करती है। ठीक है, पहला लाइन बहुत बढ़िया लाइन है, बहुत ज़रूरी लाइन है। चलिए अब, अब जो मेन पॉइंट है वो अब आता है बैंड के अनुसार। बैंड जो आता है ना वो यानी कि इस रूल के अनुसार, इस रूल के अनुसार, ठीक है, इस रूल के अनुसार रूल लगा दो, इस रूल के अनुसार, ठीक है, मैंने जो बताया वो सेम मैं लिखने वाला हूँ यहाँ पर, इस रूल के अनुसार जो मैंने बताया, यानी कि अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, अधिक इलेक्ट्रो, ओके सर, अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स बोल दो या एटम बोल दे रहा हूँ मैं, आप सब्सटीट्यूट्स का यूज़ कर सकते हो, या सब्सटीट्यूट्स यूज़ कर लेना आप, ठीक है। तो इस रूल के अनुसार अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स, चलो मैं सब्सटीट्यूट्स लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, सब्सटीट्यूट्स, ओके ओके। इस रूल के अनुसार अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स जो होता है वो अधिक एस लक्षण वाले, ध्यान देना, अधिक एस करेक्टर वाले, अधिक एस करेक्टर वाले, ठीक है, बॉन्ड को पसंद करता है। बॉन्ड को क्या करता है बेटा, को पसंद करता है। ओके, पसंद करना ना करना, अरे भैया ये तो आपके हाथ में है, पसंद करता है, ठीक है। तथा एक लाइन में और लिख रहा हूँ, तथा अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव, कौन सा बेटे, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव, ओके सर, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव और सब्सटीट्यूट्स जो होता है, सब्सटीट्यूट्स, ओके, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्सटीट्यूट्स जो आता है ना, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्सटीट्यूट्स कम एस लक्षण, कम एस कैरेक्टर, कम एक्स कैरेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है। बॉन्ड को क्या करता है बेटे, बॉन्ड को पसंद करता है। Okay okay sir, okay, like करता है, पसंद करता है। समझ में आया कुछ? ये होता है तुम्हारे पास, यानी कि अधिक एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है कौन, अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स, और पसंद करता था अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटीट्यूट जो होता है वो कम एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है, मतलब पी करेक्टर वाले बॉन्ड को ज़्यादा पसंद करता। ओके यार छोटा सा रूल था, आराम से कर लोगे। अभी एक लाइन और रह गई है, यहाँ अधिक एस, यहाँ अधिक एक्स करेक्टर का क्या मतलब होगा, एनर्जी कम होनी चाहिए और इसका जो शेप है ना वो, वो अधिक होनी चाहिए, जो साइज़ है, आकृति जो है वो अधिक होनी चाहिए। चलिए मैं उस लाइन को मैं लिखने वाला हूँ नहीं, बस इतना ही काफ़ी है। यहाँ तक का आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ले लो सही का स्क्रीनशॉट, मैंने इरेज कर दिया इसको यार, कोई दिक्कत नहीं है, बस इतनी कहानी सही है। मैंने इसी के बारे में लिख दिया कि इस रूल के अनुसार अधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव सब्सटीट्यूट्स अधिक एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता तथा अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्सटीट्यूट्स कम एस करेक्टर वाले बॉन्ड को पसंद करता है। चलो मैं एक लाइन और लिख देता हूँ यहाँ, अधिक एस करेक्टर का मतलब क्या है, अधिक एस करेक्टर का क्या मतलब है, अधिक एस करेक्टर करेक्टर का mean, M E A N, mean, mean मतलब अर्थ है, का अर्थ है कि, अर्थ है कि, ठीक है, एनर्जी कम या फिर ना कम एनर्जी, कम एनर्जी तथा अधिक शेप, तथा अधिक शेप होता है, ठीक है, अधिक शेप होता है। और एक चीज़ मैं बता दूं मैं आपको कि जो मेरे पास एस ऑर्बिटल होता है तो उस एस ऑर्बिटल की जो, एस ऑर्बिटल की जो का जो साइज होता है ना, साइज मतलब आकार जो होता है, एस ऑर्बिटल का साइज जो होता है वो P orbital, okay sir, P orbital के साइज से कैसा होता है बेटा, अधिक होता है, कि साइज से अधिक होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अधिक होता है। और ख़ास बात तो यह है कि एस ऑर्बिटल जो होता है वो नाभिक के निकट होता है, ये लाइन पे ध्यान देना। एस ऑर्बिटल जो होता है बेटा वो कहाँ होता है, एस ऑर्बिटल जो होता है वो नाभिक के कैसा होता है, निकट होता है, नाभिक के पास होता है। ये लाइन भी बहुत ज़रूरी है, पास होता है। ओके ओके, चलिए ठीक है, हो गया यहाँ तक, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया होगा, ज़्यादा बड़ा टॉपिक ना है, इजी टॉपिक है एकदम। अब बात ये आती है कि ये रूल कहाँ लागू होता है, तो ये रूल जो होता है वो उन कंपाउंड पर लागू होता है जिनमें S P three D hybridisation पाया जाता है, यानी कि जिनकी आकृति कैसी होती है, ट्राइगोनल वाई पिरामिडल स्ट्रक्चर होती है। समझ रहे हो चीज़ को? इस लाइन को भी मैं यहाँ लिखने वाला हूँ। पहले यहाँ तक का जरा स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने, इसको मैं इरेज करने वाला हूँ, उसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ कहानी लेके अपनी। ओके सर, ओके, आप सर करवा दो, डरो मत, हम आपके साथ हैं। ए भैया चलिए, मैंने इसको इरेज कर दिया है। Okay sir, okay okay okay, चलिए देखें फिर इस चीज़ को, डन, वेरी गुड। चलो देखते हैं, यानी कि जो ये रूल होता है ना, यह जो रूल होता है मेरे दोस्तों, यह रूल, ठीक है, कौन सी आकृति, ट्राइगोनल, ठीक है, ट्राइगोनल, और क्या होता है, Y pyramidal, Y pyramidal, okay okay, Y pyramidal structure, okay okay okay, structure को एक्सप्लेन करता है, को एक्सप्लेन करता है जब क्या होता है, सेंट्रल एटम से, ध्यान देना बेटे, सेंट्रल एटम से टू टाइप्स के, लाइन पे ध्यान दो, टू टाइप्स के सेंट्रल एटम से टू, दो प्रकार के, ठीक है, सब्स्टिट्यूएंट्स एटम लिख सकते हो, substituents, substituents, T U E N T S, substituents, या लोन पेयर, या lone pair of electron, lone pair की पोजीशन ज्ञात करनी होती है। लाइन पे ध्यान देना, ज्ञात करनी होती है। ओके, ज्ञात करनी होती है। यह रूल ट्राइगोनल वाई पिरामिडल स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करता है जब सेंट्रल एटम्स है दो टाइप के सब्स्टिट्यूएंट्स और लोन पेयर या लोन पेयर की पोजीशन ज्ञात करनी होती है। देखते हैं, लाइन पे ध्यान देना, तैयार हो जाओ। तो भैया पहले ये बनाओ, ये जो तुमने बनाया है ना ट्राइगोनल वाई पिरामिडल स्ट्रक्चर, ये कैसे बनती है वो देखते हैं हम। देखो लाइन पे फोकस करना है, ठीक है भाई। अब आगे देखते हैं। अब एक लाइन पे फोकस करना, जितने कंपाउंड में ट्राइगोनल वाई पिरामिडल स्ट्रक्चर होगी उन सब में S P three D hybridisation पाया जाएगा। ओके, सही है सर, मान गए। अब ये जो स्ट्रक्चर है वो सर बनती कैसे, वो बना के तो दिखाओ, ये बार बार दम तोड़ ली है। इसके बारे में सर हमें बताओ, समझाओ सर इसके बारे में, ये समझ में ना आ रही। क्यों समझ में ना आ गई भाई? ये इसको इससे मिला दो, ठीक है, इसको इससे मिलाओ भैया, ये हो गई ट्राइगोनल। ओके, ट्राइगोनल हो गई। ओके सर, अब ये हो गया तुम्हारे पास द्विपिरामिड यानी कि वाई पिरामिडल स्ट्रक्चर बन गई। अब बात यहाँ ये आती है कि अगर मेरे पास पी सी एल फाइव है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, तो जितने भी प्रतिस्थापी हैं, सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, एटम है, वो कैसे हैं, समान है, आप कहीं भी जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ जोड़ दो, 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 मुझे कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। परेशानी तो तब बढ़ती है जब सी एल फाइव की जगह पी सी एल थ्री हो और मेरे पास कितना हो, एफ टू हो। अब परेशानी बढ़ गई, अब इतनी परेशानी बढ़ गई कि एफ को कहाँ जोड़ें और सी एल को कहाँ जोड़ें। तो bent's rule आपसे ये कहता है कि भैया जो अधिक यानी कि मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है वो भैया यहाँ जोड़ो, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, उन दोनों मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट को कहाँ जोड़ोगे बेटा, आप यहाँ जोड़ो, ठीक है। और जो लो इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है उनको आप यहाँ जोड़ो, ठीक है सर। ये तो सरासर नाइंसाफी है सर, लो इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है भैया, ये तो सरासर लो इलेक्ट्रोनिगेटिव मेरे पास हो जाएंगे, हो जाएंगे एटम। फिर ऐसे लो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम मेरे पास ये हो जाएगा, है ना। ये कहा था bent's rule ने, ठीक है। यानी कि एफ जो है बेटा वो कहाँ जुड़ेगा, वो जुड़ेगा यहाँ पर आके। लाइन पे फोकस करना कुछ इस टाइप से। अगर मैं सेंटर पे बी पी लूँगा तो कुछ मैं इस टाइप से इसकी स्ट्रक्चर बना सकता हूँ। ओके, ए ये, ये तो बेटा एफ मैं यहाँ जोड़ूंगा और सी एल को मैं यहाँ जोड़ूंगा, सी एल को मैं यहाँ जोड़ूंगा, सी एल को मैं यहाँ जोड़ूंगा। क्यों? क्योंकि ये कम इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है और ये क्या मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, समझ गए। अब बात यहाँ ये आती है, देखो अब ठीक है, ये वाले और ये वाले जो दिखाई दे रहे हैं इनको बोलते हैं हम एक्सियल ऑर्बिटल। चलो मैं पहले लिखता हूँ, तो मेरे पास S P three D hybridised orbital, हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल ये कितने प्रकार के होंगे? ये भैया होंगे हमारे दो प्रकार के, यानी कि टू टाइप्स के होंगे हमारे ये, ठीक है। अब टू टाइप्स के कौन कौन से होंगे वो भी हम चेक कर लेते हैं। पहला देखो sp2 निकाल लो, sp2 orbital, लाइन पे फोकस करना, sp2 orbital. फिर निकाल लो, एक मेरे पास पी बचा, एक मेरे पास डी बचा, pd ऑर्बिटल, ठीक है, pd ऑर्बिटल। इनको बोलते हैं समबाहु कक्षक, इनको बोलते हैं हम अक्षीय कक्षक, यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं इसको हम एक्वाटोरियल, एक्वाटोरियल, ठीक है, एक्वाटोरियल ऑर्बिटल, ठीक है, ऑर्बिटल। और इसको बोलते हैं हम एक्सियल, यानी कि axial orbital. Okay sir, okay, ठीक है। हिंदी में बोल दो इसको, हिंदी में कहते हैं इसको समबाहु, ठीक है, यानी कि ये, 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 ये कौन से कक्षक हैं, यानी कि ये है एक्वाटोरियल ऑर्बिटल है, और बाकी ये दोनों कौन से हैं, ये तुम्हारे पास एक्सियल ऑर्बिटल है। तो समबाहु ऑर्बिटल बोल दो इनका, यानी कि समबाहु कक्षक बोल दो। और इसका जो कक्षक का नाम है इस वाले का, उसका नाम है अक्षीय कक्षक, यानी कि अक्षीय कक्षक। चलिए सर देखते हैं। आप जरा देखो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा है यहाँ पर, यहाँ पर जो हाइब्रिडाइजेशन है वो कौन सा है बेटा, sp2 है। तो यहाँ पे एस करेक्टर कितने परसेंट है भैया, एस करेक्टर जो है वो है तुम्हारे पास 33.3% हैगा। और यहाँ पर कोई एस ऑर्बिटल है नहीं है, तो यहाँ पर एस करेक्टर कितना होगा भैया, 0% होगा। यहाँ तो कोई एस करेक्टर है ही नहीं, यहाँ पे एस करेक्टर बहुत ज़्यादा है। और तुम्हें पता है कि जो एस करेक्टर वाला होता है ना वो मोर, यानी कि एस करेक्टर वाला जो होता है वो कैसा होता है, इलेक्ट्रोपोजिटिव, इलेक्ट्रोपोजिटिव एटम होता है। कहने का मतलब ये है कि ये कैसा है, ये कम, ठीक है बेटा, आ जाएगा, आ जाएगा, दिख जाएगा, ये कम, ये कैसा है बेटा, कम इलेक्ट्रोनिगेटिव, कम इलेक्ट्रोनिगेटिव है ये, ठीक है। ये क्या है, कम इलेक्ट्रोनिगेटिव, और ये क्या है बेटा, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव। ये क्या है, ये है अधिक, ओके सर, अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव, ओके ओके, इलेक्ट्रोनिगेटिव दिख रहा है ना आप लोगों को भी, ये ना दिख रहा हो तो लिख लेना आप आराम से, ठीक है। तो ये कैसा हो गया मेरे पास, ये है कम इलेक्ट्रोनिगेटिव और ये है अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव। ओके, समझ में आया क्यों, क्योंकि यहाँ पे एस करेक्टर कम है और तुम्हें पता है यानी कि bent's rule पहले ये कह चुका है कि एस करेक्टर जो होता है वो कहाँ जाता है, वो कम इलेक्ट्रोनिगेटिव या अधिक इलेक्ट्रोपोजिटिव की ओर जाता है, और जो तुम्हारे पास कम एस करेक्टर जो होता है वो अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम की ओर जाता है। समझ में आया कुछ? तो यहाँ एस करेक्टर ज़्यादा है तो ये हो गया कम इलेक्ट्रोनिगेटिव, यहाँ एस करेक्टर कम है तो ये हो गया अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव। ओके, तो यहाँ तक मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए अब मैं जो नेक्स्ट लाइन लिखवाने वाला हूँ वो लाइन मैं ये लिखवाने वाला हूँ, मेरे बेटे जरा ध्यान से देखना आप, ये लाइन मैं लिखवाने वाला हूँ, आप खुश हो जाओगे जो लाइन सुन के। यानी कि प्रायोगिक अध्ययन द्वारा पता चलता है कि कम इलेक्ट्रोनिगेटिव जो सब्स्टिट्यूट्स होते हैं, ठीक है, वो कहाँ पर होते हैं, यानी कि एक्वाटोरियल ऑर्बिटल पर होते हैं, यानी कि ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं। तथा अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव जो सब्स्टिट्यूट्स होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, एक्सियल ऑर्बिटल, यानी कि एक्सियल ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं। यानी कि प्रायोगिक अध्ययन द्वारा पता चलता है कि, ठीक है, प्रायोगिक अध्ययन द्वारा, ओके सर ओके, प्रायोगिक अध्ययन द्वारा पता चलता है कि, पता चलता है कि, प्रायोगिक अध्ययन द्वारा पता चलता है कि जो आपके कौन से वाले होंगे, यानी कि कम इलेक्ट्रोनिगेटिव, ओके कम इलेक्ट्रो, ठीक है सर, कम इलेक्ट्रोनिगेटिव, ठीक है, सब्स्टिट्यूट्स होते हैं, सब्सटी सब्स्टिट्यूट्स, ठीक है, सब्स्टिट्यूट्स, ठीक है, वो कहाँ पाए जाते हैं, एक्वाटोरियल, एक्वाटोरियल ऑर्बिटल, ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। तथा कम तथा अधिक की बात कर लो, तथा अधिक इलेक्ट्रो, ठीक है, तथा अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्स्टिट्यूट्स, सब्स्टिट्यूट्स जो होते हैं बेटा वो कहाँ पाए जाते हैं, सब्स्टिट्यूट्स वो अक्षीय कक्षक यानी कि एक्सियल ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं, ठीक है, एक्सियल ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं, पर पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है, पाए जाते हैं, ओके। तो प्रायोगिक अध्ययन द्वारा पता चलता है कि कम इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्स्टिट्यूट्स जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं भैया, इलेक्ट्रो यानी कि एक्वाटोरियल ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं। तथा अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव सब्स्टिट्यूट्स जो होते हैं वो एक्सियल ऑर्बिटल पर पाए जाते हैं। तो ये मैंने एग्जाम्पल भी क्लियर करवा दिया, ठीक है। तो इसको ढंग से पढ़ना, बार बार रिपीट करना, याद करना। अब ऐसे ही नई टॉपिक के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।